है गाईज आज के इस वीडियो में आपको आपको कुछ इस तरीके का नियों टेक्स्ट फोटो एडिटिंग कॉंसेप्ट है चलिए हम वीडियो को स्टाट करते हैं आपको सबसे फ़ले पिक्सार्ट में इस बेग्राउंड को उपन कर लेना है और हमें फोटो लेर को सिलेक्ट कर लेना है और हमें इस वाले पेंजी को डाउनलोड कर लेना है इसका लिंक भी इमें आपको डिस्क्रिशन में दे दमासे आप इसको डाउनलोड कर लेना है फिर हमें इसको यहां से एक एड कर लेना है और यहां से इसको जूम करके कुछ इस तरीके से इसको एरेस कर देना है इसको एरेस करने के बाद में हमें कलर ओल ओप्शन पर क्लिक करना है पर यहां से यलो कलर को सिलेक्ट कर लेना है देना हमें इसको कुछ इस तरीके से यहां से इसको हमें कर लेना है और फिर हमें ब्रस पर क्लिक करना है इसकी size को 128, opacity को 24 रखना है, इसकी hardness को बन रख लेना है, और फिर हमें इसको इस तरीके से color कर देना है, इतना करने के बाएं इसको हमें zoom कर लेना है, फिर से एक और बार हमें कुछ इस तरीके से इसको कर देना है, फिर हमें layer वाले option पर click करना है, फिर से 3 dot पर click करना है, फिर हमें 3 dot पर click करना है, और इसको हमें transfer कर देना है, यहां से इसको इस तरीके से कर देना है, इसको scroll करके हमें निचे, यहां पर कुछ इस तरीके से हमें इसको set कर देना है, देन ok पर tap कर देना है, फिर हमें erase वाले option पर click करना है, देन हमें यहां पर इसकी size को में full रख लेना है, देन opacity को में लगबग 25 के असपास कर लेना है, और scatness को one कर लेना है, देन फिर हमें यहां पर कुछ इस तरीके से इसको erase कर देना है, कि इतना करने के बाद में हमें, ok पर click कर देना है, देन फिर हमें यहां पर aid photo में जाना है, और यहां से हमें अपने background जो हम फोटो एड करना चाहते हों इसको में हमें पहले से cut किया हूँ है, अगर आप भी इस तरीके से cut करना चाहते हों तो इस वीडियो का आप देख लेना, link in description, देन इसको कुछ इस तरीके से हमें set कर लेना है, देन यहां पर adjust में जाना है, और इसकी brightness को में 30 कर लेना है, saturation को में 10 कर लेना है, देन इसकी highlight को में minus में 10 कर लेना है, और इसकी set को में plus में 10 कर लेना है, और इसके temperature को में minus में 10 रखना है, देन यहां से हमें इसको done कर देना है, और फिर हमें layer वाले पर click करना है, इसको duplicate कर लेना है, देन इसको भी हमें यहां से fillip rotate पर click कर करके, इसको भी हमें इस तरीके से कर लेना है, देन इसको कुछ इस तरीके से में set करना है देन फिर हमें erase वाले option पर click करना है और यहां से हमें इसकी size को full रख लेना है देन opacity को में लगबग 25 के असपस कर लेना है और इसके आड़नेस को में one कर लेना है देन कुछ इस तरीके से में erase कर लेना है देन यहां से हमें इसको डन कर लेना है और आगे का प्रोसेस हम इसको डावलोड कर लेना है पहले दो फोटो को और फिर हम आगे का प्रोसेस लाइट रूम में करेंगे तो आपको इस फोटो को लाइट रूम में एड कर लेना है और यहां से अपनी फोटो को ओपन कर लेना है हम इसका कलर गेडिंग करेंगे सो मैं यहां पर इस वाले उप्शन पर क्लिक करना है इसके एक्स प्रोस को थोड़ा से बढ़ा देना है दिन्या से इसके kontrast को मैं 30 20 कर लेना है इसके highlight scope यह में 40 कर लेना है माइनस में और इसके shadow को मैं थोड़ा सा बढ़ा लेना है दिन्या से इसके white scope बढ़ा लेना है मैं जितना amount रक रहा हूं आप भी उतना ही रखना फिर color वाले पर click करना है इसके temperature को में थोड़ा सा increase कर लेना है decrease sorry देनिया से इसके tint को भी हमें बढ़ा लेना है और इसके vibrance को भी हमें थोड़ा सा increase कर लेना है इसके saturation को में थोड़ा सा increase कर लेना है then फिर हमें color grading पर click करना है देनिया से हमें इसके orange hue को थोड़ा सा कम कर लेना है देन इसके saturation को में बढ़ा देना है और yellow में भी हमें इस तरीके से देन कुछ इस तरीके से हमें कर लेना है फिर हमें green wall पे क्लिक करना है और यहां पे भी हमें इसकी color को adjust कर लेना है देन यहां से हमें इसको done कर लेना है फिर हमें यहां पर विगनेट इसके टेक्ष्टर को बढ़ा देना है थोड़ा सा देन किलियरिटी को हमें थोड़ा सा बढ़ा देना है इसके विगनेट को थोड़ा सा माइनस में कम कर देना है देन इसके आईलेट्स को भी इसके ग्रेन को थोड़ा से बढ़ा लेना है देन इसके आईलेट्स को भी थोड़ा से बढ़ा देना है देन आपको फोटो कुछ इस तरीके से लुक में आज़ाग तो गाज एसे और वीडियो देखने के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना